Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम डिस्कस करने वाले हैं Bharti Airtel को। और Bharti Airtel को पूरा डिस्कस करते हुए हम एक बार इसका बिजनेस भी समझेंगे और उसके बाद में हम इसके फाइनेंशियल्स भी समझेंगे और उसके बाद हम इसका टेक्निकल चार्ट भी समझेंगे। कुछ मुझे यहाँ पर नजर आता है तो यहाँ पर क्या वो स्ट्रेटजी रहनी चाहिए, Bharti Airtel में क्या ट्रेड करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, बने रहना चाहिए नहीं, तो एक बार आगे बढ़ के देख लेते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फर्स्ट की ये एक एजुकेशनल video है, इसमें आपको आ, कोई भी डिसीजन लेना है तो वो अपने हिसाब से लेना है, मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाय या सेल करने की। सेकंड, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि एवरी डे एक पाँच बजे एक video लेकर आते हैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, जिससे हम अपने ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट स्किल्स को इंप्रूव कर सकें। खुद भी सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को भी सब्सक्राइब करा लें, क्योंकि दोस्तों को भी साथ लेकर चलना बहुत जरूरी है। तो अगर हम एक बार बिजनेस की बात करें तो बिजनेस का हम सबको पता है कि Bharti Airtel का बिजनेस क्या है। Bharti Airtel में ये सारी सर्विसेज आती हैं, यानी कि जो मोबाइल फोन्स हैं वो आते हैं, उसके बाद में ब्रॉडबैंड आता है, उसके बाद में डीटीएच आता है, और जो बैंक की बात है वो जो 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 पेमेंट बैंक है उसकी कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस अभी तक नहीं है। आने वाले टाइम में ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कहना बड़ा मुश्किल है। तो यहाँ पर ये इंडिया में अगर ब्रॉडबैंड की बात करें तो घरों में सबसे ज़्यादा यही पाया जाता है। और अगर क्वालिटी सर्विस की बात करें तो अभी भी एयरटेल ने अपनी उस पकड़ को बनाया हुआ है कि ये क्वालिटी सर्विस देता है। अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये तो बिजनेस की बात हो गई। बिजनेस में आगे चल के देखो ब्रॉडबैंड की सर्विसेज और जो ब्रॉडबैंड की रीच है वो लगातार बढ़ती जा रही है। कहीं ना कहीं ये भी चीज़ नजर आती है कि यहाँ पर शायद कॉम्पिटिशन कम हो जाए, तो कंपटीशन कम भी हो सकता है यहाँ पर। और आ, हमें बिजनेस का तो आ, आगे चल के स्कोप का पता ही है। लेकिन जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपके नोटिस में लाना चाहता हूं वो ये है कि कहीं ना कहीं अभी भी कंपटीशन इतना है कि ये अपने प्राइसेस को उस तरीके से नहीं बढ़ा पा रहे हैं जिस तरीके से बढ़ा सकते हैं, खासतौर से ब्रॉडबैंड के केस में। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं कि आ, मेरी सोसाइटी में गुड़गांव में पहले कॉपर वायरिंग कॉपर वायर थी, कॉपर के थ्रू ब्रॉडबैंड आता था, तो सोलह सिक्सटीन एमबीपीएस के आसपास की स्पीड थी। अभी उन्होंने इसको स्विच करके ऑप्टिक फाइबर में चेंज कर दिया है, तो हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड है। लेकिन इतनी ज़्यादा स्पीड देने के बाद भी जितना उनका रेंटल पहले था उतना ही रेंटल अभी भी है, उस चीज़ में कोई डिफरेंस ही नहीं है। यानी कि इन्होंने अपने एक्सपेंसेस भी किए, इन्होंने स्पेंडिंग भी की और सर्विस को इम्प्रूव भी किया और बेटर स्पीड भी दी, लेकिन ये अपने जो चार्जेस हैं उसको नहीं बढ़ा बढ़ा पाए। तो यहाँ पर ये एक कंपटीशन है और जब ये चार्जेस नहीं बढ़ते हैं, इनकी रेवेन्यू इनका रेवेन्यू नहीं बढ़ेगा, इनका नेट प्रॉफिट अगर नहीं बढ़ेगा तो यहाँ पर थोड़ी सी मुश्किल तो आएगी प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाने में और अर्निंग पर शेयर को बढ़ाने में और नेट प्रॉफिट में यहाँ पर ग्रोथ दिखाने में। तो ये एक छोटा सा चैलेंज है और ये छोटा सा चैलेंज एक्चुअल में काफी बड़ा चैलेंज हो सकता है, क्योंकि जियो की फाइबर भी यहाँ पर बिछने वाली है और जियो के भी कनेक्शंस आने वाले हैं और हो सकता है कि आ भी गए हों और काफी एरियाज में तो जियो यहाँ पर इसको पूरी टक्कर देने वाला है। तो यहाँ पर ये कॉम्पिटिशन रहने वाला है लंबे टाइम तक। तो अगर हम इसमें फाइनेंशियल्स की बात करें तो 3 लाख करोड़ की कंपनी है, प्रमोटर्स के पास 56.2% हिस्सेदारी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यहाँ पर काफी कम है, रिटर्न ऑन कैपिटल काफी कम है, 5.45% है। इसके कंपैरिजन में अगर हम रिलायंस की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें, जहां पर पेट्रोकेमिकल बिजनेस भी है, रिटेल बिजनेस भी है, जियो भी है, तो सारे ही business low return on capital employed पर काम करते हैं, लेकिन वहां पर फिर भी यहां से डबल है। तो ये डबल होना बहुत इंपॉर्टेंट है उस पर्टिकुलर केस में। लेकिन वापस से Bharti Airtel में आते हैं तो Bharti Airtel की हाफ है और अगर हम डेट टू इक्विटी रेशियो देखें तो 2.69 है, यानी कि 269% का लोन है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम इसकी बनी हुई है, अभी भी बनी हुई है। अगर हम इसमें लेटेस्ट रिजल्ट्स की बात करें, बैलेंस शीट में चले जाएं तो बैलेंस शीट में यहाँ पर अगर बोरोइंग की बात करते हैं तो 148 करोड़ से बढ़कर सितंबर जो हाफ ईयरली इसके रिजल्ट्स आए हैं बैलेंस शीट के, तो यहाँ पर ये इंक्रीज हो गई है, 1,59,000 करोड़ हो गई है बोरोइंग। पिछले छह महीने में बोरोइंग बढ़ी ही है। तो ये जो बोरोइंग का बढ़ना है पिछले छह महीने में, ये एक कहीं ना कहीं रिस्क वाली बात आती है। सेम अगर इसको कंपेयर करें रिलायंस से, तो रिलायंस ने पिछले छह महीने में क्या किया है तो वो मैं आपको दिखाता हूं। पिछले छह महीने में जो रिलायंस के बोरोइंग्स हैं वो 1 लाख करोड़ से कम हो गए हैं, यानी कि 3,55,000 करोड़ से रिड्यूस होकर 2,55,000 करोड़ हो गया है। इसी के कंपैरिजन में Bharti Airtel में ये बोरोइंग हमारी इंक्रीज हुई है। तो ये एक चिंता का सब्जेक्ट है, ये एक वरीसम फिगर है। अगर हम पिछले 12 महीने की बात करें प्रॉफिटेबिलिटी की, तो पिछले 12 महीने में 22,000 करोड़ का लॉस है। इस लॉस में देखो एक बड़ी हिस्सेदारी अदर इनकम की भी है। अदर इनकम में यानी कि ये वन टाइम लॉस है, किसी कोई वन टाइम लॉस है, लेकिन वन टाइम लॉस भी अगर नहीं भी होता है तो भी, अगर वन टाइम लॉस 17,000 करोड़ का यहाँ पर है और अगर ये नहीं भी होता तो भी नेट तो लॉस ही आने वाला था। तो ये नेट लॉस एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है इंटरेस्ट की, यानी कि 14,000 करोड़ का इंटरेस्ट है एक, मतलब पिछले 12 महीने का 14,000 करोड़ का इंटरेस्ट होना ये बहुत बड़ी बात होती है। 2 बिलियन डॉलर होते हैं ये, 2 बिलियन यूएस डॉलर के इक्वल का इंटरेस्ट है 12 महीने का। तो ये एक अच्छी बात नहीं है यहाँ पर। और अगर हम इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो करंट क्वार्टर में जहाँ पर नेट जो अदर इनकम है वो बिल्कुल ज़ीरो है, मतलब ना प्लस है ना माइनस है, हंड्रेड करोड़ इस कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करते। वहां पर भी इनकी प्रॉफिटेबिलिटी कुछ खास नहीं है, यानी कि सिर्फ पाँच सौ अट्ठारह करोड़ है और पाँच सौ अट्ठारह करोड़ में से अगर हम टैक्स पे कर दें तो टैक्स पे करने के बाद में यहाँ पर ये माइनस में ही आए हैं। तो पिछले अगर बहुत सारे क्वार्टर्स की बात करें तो यहाँ पर कुछ भी एज सच है नहीं, लेकिन एक पॉइंट ये आता है कि जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो प्लस में आ गया है आफ्टर चार पांच क्वार्टर। तो ये एक अनसर्टेनिटी का पूरा पूरा माहौल है, आने वाले टाइम में क्या होगा अभी कुछ भी कहना बहुत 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 मुश्किल है। और अगर हम बैलेंस शीट की बात करें तो बैलेंस शीट तो हमने देख ही ली, तो सिचुएशन यहाँ पर कुछ भी अच्छी नहीं है। कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो एक यहाँ पर ओनली पॉजिटिव साइन है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट से जो कैश फ्लो है वो लगातार प्लस में है, लेकिन पिछले तीन सालों में, पिछले दो तीन सालों में ये रिड्यूस हुआ है। ये एक अगेन परेशानी वाला पॉइंट है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो share holding pattern just maintain है और मेंटेन में पब्लिक के पास पहले भी बहुत ज़्यादा हिस्सेदारी नहीं थी, अभी भी बहुत ज़्यादा हिस्सेदारी नहीं है, पब्लिक के पास इसकी शेयर होल्डिंग बहुत कम है। अब बात करते हैं इन सब, ये अनसर्टेनिटी का माहौल है, बिजनेस को लेकर भी अनसर्टेनिटी का माहौल है, फाइनेंशियल्स को लेकर भी। और अगर हम Bharti Airtel के चार्ट की बात करें ना तो चार्ट में मैं बाकी रेशियोज यहाँ से हटा देता हूँ और सिर्फ और सिर्फ 200 डे मूविंग एवरेज लगाकर रखता हूँ, जिससे थोड़ी सी क्लैरिटी आती है। तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, यहाँ पर इसके आसपास ही यहाँ से आकर नीचे आया था, फिर उसके बाद में इसने लगातार बहुत कोशिश की, मल्टीपल अटेम्प्ट किए मई मंथ में ऊपर जाने का, यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश की, फिर रुक गया, फिर कोशिश की, फिर रुका, फिर कोशिश की, फिर कोशिश की, फिर कोशिश की। ये मल्टीपल अटेम्प्ट थे और सेम ही लेवल पर आज इसने यहाँ पर फिर से अटेम्प्ट किया, गैप अप ओपन हुआ और गैप अप ओपन होकर कोशिश की वापस ऊपर जाने की, लेकिन नहीं क्लोज कर पाया इससे ऊपर और वापस से नीचे आ गया और यहाँ पर वॉल्यूम भी हैवी थी। तो गैप अप करके ऊपर ओपन हुआ, फिर नीचे आया। तो यहाँ पर ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस पर है। तो जो लोग यहाँ पर ट्रेडर हैं उनको मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुक करना बनता है यहाँ पर, आ, क्योंकि ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है और इस स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस से प्रॉफिट बुक करना बनता है अगर ट्रेडर हैं। और यहाँ पर अगर री एंट्री बनती भी है तो वो तब बनती है अगर ये लाइफ टाइम हाई पर क्लोजिंग दे, और लाइफ टाइम हाई पर क्लोजिंग भी यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेवल से ऊपर बनती है, 610 से ऊपर बनती है। और 610 से ऊपर अगर क्लोजिंग दे, क्योंकि यहाँ पर एक अनसर्टेनिटी का माहौल है, लेकिन क्योंकि टेक्निकल चार्ट बहुत कुछ अपने आप में बोलता है उस पर्टिकुलर सिचुएशन में, अगर टेक्निकल चार्ट यहाँ पर लाइफ टाइम हाई की क्लोजिंग देती है देता है तो लाइफ टाइम हाई एक बार देख लेते हैं है क्या। तो लाइफ टाइम हाई यही है पर्टिकुलर लेवल का लाइफ टाइम हाई का लेवल है और पिछले इतने सारे सालों से ये एक रेंज में फंसा हुआ था। जो इसका 2008 का लेवल था, 2007 का लेवल था, वो था आ, हमारा आ, अगर हम एग्जैक्टली इस लाइन को देखें तो 544, उससे ऊपर तो यहाँ पर ये निकला था लेकिन आ, उतनी सिग्निफिकेंट तरीके से नहीं निकल पाया था और वापस से इसी रेंज में घूम रहा था। तो ये रेंज है, अगर यहाँ से 610 से ऊपर ये बिल्कुल क्लियर कट अगर ये क्लोजिंग देता है तो बिलीव मी ये रेसिस्टेंस लेवल मैं मानूंगा कि पिछले 12-13 सालों के बाद टूटा है। तो जब 12-13 सालों के बाद कोई कंपनी लाइफ टाइम हाई पर जाती है और वहां पर जाकर सस्टेन करती है तो वो अगले 10-12 साल के लिए बहुत अच्छी वैल्यू बाइंग हो सकती है। हो सकता है कि आने वाले टाइम में जिस तरीके से मोबाइल जो मोबाइल कनेक्शंस हैं उसमें कंपटीशन बहुत कम हो गया है पहले और पहले से ज़्यादा जो चार्जेस हैं, मंथली चार्जेस हैं वो भी इंक्रीज हो गए हैं। तो हो सकता है आने वाले टाइम में ब्रॉडबैंड में भी वो कंपटीशन प्राइस वॉर को लेकर खत्म हो जाए और जो भी दो तीन बड़े प्लेयर्स हैं वो आ, साथ में मिलके इस तरीके से काम करें कि ठीक है सभी मिलके थोड़ा थोड़ा सा प्राइसेस को बढ़ाते हैं और सभी की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाए। तो यहाँ पर इस चीज की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है, लेकिन यहाँ पर कोशिश रहने के पॉइंट ऑफ व्यू से एक चीज को कहना पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ प्रोबेबिलिटी है, बिजनेस में लेकर कंपटीशन भी बना हुआ है, अनसर्टेनिटी है, फाइनेंशियल में भी अभी अनसर्टेनिटी है क्योंकि वो क्लैरिटी नहीं है, डेट टू इक्विटी रेशियो बहुत ज्यादा है, इनका लोन कम नहीं हुआ है और अभी भी प्रॉफिट्स नहीं आए हैं। और यहाँ पर ये एक रेसिस्टेंस लेवल पर है, ऊपर निकलने की कोशिश की लेकिन यहाँ पर सेलिंग हुई और हैवी वॉल्यूम भी हुई। तो जब तक 610 से ऊपर निकलकर क्लोज नहीं होता और वहां पर सस्टेन नहीं करता तब तक मेरे हिसाब से यहां पर सेलिंग है। लेकिन अगर 610 से ऊपर निकलकर क्लोज करता है और सस्टेन करता है तो जो लोग इसको लंबे टाइम के लिए रखना चाहते थे उनके लिए ये एक ग्रीन सिग्नल की तरह से काम करेगा और हो सकता है अगले 10 साल में ये कंसिस्टेंटली 20-25% के सीएजीआर के हिसाब से बढ़ सके और लंबी रैली दे सके, क्योंकि अभी भी इसको बहुत है इंडिया में ब्रॉडबैंड का और डेटा कनेक्टिविटी को लेकर रूरल एरिया में, सेमी अर्बन एरिया में बहुत स्कोप है। सिर्फ और सिर्फ जरूरत क्या है कि आपस की फाइट कम करें और उसको बंद करें, कंपटीशन जो प्राइस वॉर है उस चीज को कम करें, तो ये कंपनीज बहुत अच्छा पैसा कमा सकती हैं। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। आज की मेरी वीडियो में Bharti Airtel को लेकर यही कहना था कि 610 से ऊपर क्लोजिंग देना बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। सब्सक्राइब जरूर कर लेना जिससे आपके पास वो सारी वीडियोस आती रहें जो डेली फाइव ओ क्लॉक मैं अपलोड करता हूं। Thank you so much. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com. Thank you so much.